Ishan Kishan शानदार दोहरा शतक है लगाया, ये खिलाड़ी सभी के दिलों पर है छाया। सबसे पहले Ishan Kishan ने शतक पूरा किया और उसके बाद आंख झपकते ही Ishan Kishan दोहरे शतक की तरफ भी पहुंच गए हैं। किस तरह से रही है Ishan Kishan की ये सारी दोहरे शतक की पारी, इसी के साथ में Ishan Kishan ने कौन से बड़े बड़े रिकॉर्ड तोड़े हैं और क्या बड़े कीर्तिमान किए हैं, वो सब आपको दिखाएंगे और बताएंगे इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। आज ऐसा कोई भी बांग्लादेशी गेंदबाज नहीं था जिसको Ishan Kishan ने नहीं धोया। Ishan Kishan की शानदार बल्लेबाजी का मंजर कुछ इस प्रकार से था कि Ishan Kishan ने अपनी पारी की पहली पचासी यानी कि 85 बॉल्स में शतक पूरा किया और उसके बाद मात्र अगली 18 गेंदों तक Ishan Kishan ने 150 रन भी पूरे कर लिए थे, यानी कि 85 गेंदों पे 100 रन पूरे हुए और 103 गेंदें होते होते Ishan Kishan के 150 रन भी पूरे हो गए थे। शतक के बाद Ishan Kishan की गाड़ी ऐसा मानिए कि सीधा दूसरे गियर से छठे गियर पे पहुंच गई थी। दूसरी तरफ से विराट कोहली भी उनका साथ दे रहे थे। विराट कोहली ने भी अर्धशतक पूरा कर लिया और इन दोनों की बल्लेबाजी और साझेदारी 200 से ज्यादा रनों की हो गई। Ishan Kishan ने यह सबसे बड़ा रिकॉर्ड तो तोड़ा है, जहां बांग्लादेश के सामने सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी ओडीआई में बने हैं। इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है वीरेंद्र सहवाग का। इससे पहले सहवाग ने 2011 के वर्ल्ड कप में बनाए थे 175 रन और आज उस रिकॉर्ड को पार करते हुए जड़ दिए हैं 200 रन बांग्लादेश के सामने Ishan Kishan ने, और बने हैं Ishan Kishan इसी के साथ तीसरे ऐसे भारतीय सचिन तेंदुलकर और rohit sharma के बाद जिन्होंने 200 से ज्यादा रन बनाए हैं। जिस तरह की बल्लेबाजी आज कर रहे हैं Ishan Kishan, शायद इस बात को कहने में कोई संदेह नहीं होगा। साथ ही में rohit sharma का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है Ishan Kishan ने। सबसे कम गेंदें ली हैं Ishan Kishan ने दोहरा शतक बनाने के लिए। इससे पहले rohit sharma ने हर एक बार लगभग 130 से ज्यादा गेंदें ली थी दोहरा शतक बनाने के लिए, जबकि Ishan Kishan ने आज 130 से कम गेंदों में ही जड़ दिया है दोहरा शतक। जिस तरह से Ishan Kishan ने ये शानदार दोहरा शतक लगाया है, सभी के दिलों पर कब्जा जमाया है। क्या Ishan Kishan भारतीय क्रिकेट टीम की प्लेइंग 11 में लगातार बन सकते हैं? क्या वर्ल्ड कप 2023 में जाते हुए यही खिलाड़ी है rohit sharma के साथ भारत का नया ओपनर? क्या कुछ कहना है आपका इसके बारे में और Ishan Kishan के ताबड़तोड़ 200 के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।